हाल के वर्षों में सड़क सुरक्षा को लेकर के सरकार सजग हुई है और इसको लेकर के सड़क सुरक्षा को लेकर के कई काम किए जा रहे हैं, जागरूकता को लेकर के कई अभियान चलाए जा रहे हैं। अभी हमारे साथ में राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा परिषद के सदस्य रविंद्र तिवारी जी हैं, जो पंचायती राज से भी जुड़े हुए हैं और हम इनसे बात करते हैं। अगर हम हाल के वर्षों में अगर हम देखें तो सड़कें बेहतर हुई हैं, गाड़ियों की रफ्तार बढ़ी है, लेकिन उसके साथ साथ अगर दुर्घटनाओं की बात करेंगे तो उसकी भी संख्या में बढ़ोतरी हुई है। इसको रोकने को लेकर के क्या कुछ पहल होनी चाहिए और किस तरीके से इस पर लगाम लगाया जा सकता है?
जी नमस्कार, आपके माध्यम से सभी श्रोताओं का को नमस्कार। आपने काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल किया है। ये बात सही है कि जब सड़कें अच्छी होती हैं तो दुर्घटनाओं की संख्या बढ़ती है। इसके दो प्रमुख कारण हैं। नंबर एक कि गाड़ियों की रफ्तार पर कंट्रोल नहीं होता। जब सड़कें ख़राब होती हैं तो लोगों को ध्यान रहता है गाड़ियों को बचाने पर, लेकिन जब अच्छी सड़कें होती हैं तो उसके रफ्तार पर कोई कमांड नहीं होता।
जी, उसकी रफ्तार कम हो, रफ्तार बढ़ जाती है।
और जब गाड़ियाँ अच्छी रफ्तार में चलेंगी, सड़कें अच्छी होंगी, तो जब तक उसको ड्राइवर को आभास होता है कि हमको दुर्घटना हो सकता है, तब तक दुर्घटना हो चुका होता है। चूँकि 120 का स्पीड का मतलब आप समझ सकते हैं कि एक सेकंड में आपको प्रति मिनट दो किलोमीटर चल रहा है, तो कितनी तेज़ रफ्तार है।
जी,
तो जब तक वो समझ पाता है कि दुर्घटना हो सकती है तब तक हो चुका होता है।
तब तक हो जाए।
तो इसके लिए स्पीड ब्रेकर, स्पीड ग्राइंडर, बहुत से कानूनी पक्ष, तकनीकी पक्ष इस्तेमाल किए जा रहे हैं। लेकिन दुर्भाग्य से जो गाड़ी चलाने वाले लोग हैं वो जल्दी पहुंचने के चक्कर में अपने स्पीड पर, गति पर कमांड नहीं कर पाते।
मतलब कहेंगे कि जो सड़कें तो अच्छी हो रही हैं, गाड़ियों की भी क्वालिटी सुधरी, स्पीड भी गाड़ियों का बढ़ा है, नतीजा इस तरह की चीज़ आ रही है। और इससे बचाव को लेकर के अगर कहा जाए तो जागरूकता की कमी नज़र आती है।
देखिए, सड़क दुर्घटना को रोकने के लिए पंचानवे परसेंट जागरूकता ही काम करेगी, बाकी पाँच परसेंट बाकी अनेकों कारण होते हैं। नहीं तो पंचानवे परसेंट जागरूकता या कहिए जिम्मेवारी का अभाव। जैसे कोई भी ड्राइवर गाड़ी चलाता है तो उसके दिमाग में अगर ये बात रहे कि हमारे अलावे भी लोग सड़क पर चलने वाले हैं तो हमें और भी जवाबदेही निभाना है, या अपने घर परिवार का ही केवल अगर ख्याल उसके दिमाग में हो तो आप तय जानिए कि दुर्घटनाएं कम से कम फिफ्टी परसेंट गिर जाएंगी।
अब लोग सोच नहीं पाता, जब चलाता है तो उसे बस अपने मंजिल का ख्याल रहता है, बाकी चीज़ें गुम हो जाती हैं।
तो इसको लेकर अगर हम बात करेंगे तो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद जो है, आपकी संस्था जो है, जो कि ये लगातार रिसर्च का भी काम करती है, दुर्घटनाओं के पीछे जो कारण होती है उसको भी तलाशती है और उसको दूर करने के साथ साथ जो जागरूकता की बात आपने कही, तो कुछ इस तरह का कुछ आने वाले दिनों में कुछ तो इस तरह की योजनाएँ?
बहुत सारी योजनाएँ हैं। जब तक, जब से देखिए आपको मैं बताऊँ, जब नितिन जी सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री बने तो सड़क निर्माण की ही गति नहीं बढ़ी, सड़क सुरक्षा में अपने विभाग की जिम्मेदारियों का निर्वहन भी ईमानदारी से हो, इसके प्रति भी गति बढ़ी और जिम्मेवारी भी तय हुई। और इससे पहले जैसे सड़क दुर्घटना में जो हिट एंड रन के केस आते थे, जो मार कर भाग जाता था, चिन्हित नहीं होता था, तो उन दुर्घटनाओं के बारे में कोई नहीं सोचता था। लेकिन नितिन जी ने हिट एंड रन मामले में भी प्रोविजन किया मुआवजा का, ताकि भाग भी जाए तो उसके भी परिवार को कुछ मिले। और ये चाहता नहीं कोई भी कि दुर्घटना हो, क्योंकि दुर्घटना होने से परिवार बर्बाद हो जाता है। लेकिन हम लोगों ने अभी आपको एक मैं बताऊं कि पूरे देश में गाड़ियों के अनुपात में सिर्फ तीस प्रतिशत ड्राइविंग लाइसेंस है। जिस अनुपात में गाड़ियां सड़कों पर बिकी हैं, चल रही हैं, उसके अनुपात में आज भी काफ़ी तेज़ी होने के बावजूद सिर्फ thirty percent licence holder driver हैं। उसमें भी एवरेजली अस्सी परसेंट ड्राइवर बस लाइसेंस होल्डर है, उसको पूरा पूरा पता नहीं है, न उसको ट्रैफिक सिस्टम का ज्ञान है, न साइनेज का ज्ञान है, न उसमें जो दिशा सूचक जो लगा हुआ होता है पट्टी का उसका ज्ञान है, कुछ भी ज्ञान नहीं है। तो इसके लिए हम लोगों ने लगातार ट्रैफिक से लेकर के हर जगह आप देखते होंगे ये हाईवे के किनारे ड्राइवरों का हम लोग अभ्यास वर्ग लगाते हैं, प्रशिक्षण लगाते हैं, ट्रेनिंग लगाते हैं, उनको समझाते हैं, उनको इनोग्रेट करते हैं। आँखों का पैंतीस साल के बाद जो आँखों की रोशनी घटने लगती है उस पर जांच कराते हैं, मुफ्त में चश्मा देते हैं। योजनाएं काफ़ी कुछ बनी हैं और इसके सकारात्मक निकल भी रहे हैं, लेकिन समय लगेगा।
नहीं, इसमें दो चीज़ें और हम जोड़ेंगे। जिस तरीके से आप लोगों ने कई तरह से दुर्घटनाओं को रोकने की पहल की, ड्राइवरों को लेकर के खास करके, तो एक बड़ा कारण होता था जो रात भर चलाते थे उन्हें रेस्ट नहीं मिलता था, इसको लेकर के आप लोगों ने हाईवे पे भी शुरू किया है रेस्ट रूम। ये एक अच्छी पहल नज़र आती है, जो ड्राइवरों को वहाँ पे आराम करने की जगह होती है, वो दो घंटा सो लेते हैं फिर गाड़ी लेके आगे बढ़ाते हैं। दूसरी बात जो है, जैसा आपने कहा कि 80 प्रतिशत लोग जो हैं वो जो ड्राइवर हैं वो अवेयर नहीं है ड्राइविंग के जो नियम कायदा कानून है उसको लेकर के, लगभग तीस ही परसेंट के पास सही मायने में ड्राइविंग लाइसेंस है। तो अब सरकार के तरफ से ड्राइविंग को लेकर के, दुर्घटनाओं को रोकने को लेकर के जो कानून है उसको भी सख्त किया गया है और हमको लगता है कि कई वर्ष बाद जो है परिवहन के नए कानून आए हैं, उसमें दंड का जो प्रावधान किया गया वो बढ़ाया गया, तो क्या लगता है इसका भी असर पड़ेगा आने वाले दिनों में?
देखिए, ये तो बड़ी महत्वपूर्ण सवाल आपने कर दिया, क्योंकि इससे आम लोग प्रभावित भी है। जैसे हम लोग जब सड़कों पर आमतौर पर देखते हैं तो कानून तो बनाए गए थे, उसके एक पक्ष थे कि भाई लोगों में थोड़ा भय पैदा हो, लोग गलती कम से कम करें, उसको हम कमांड करें, कंट्रोल करें तो इससे बचेगा। लेकिन इस कानून का अब दुरुपयोग पुलिस विभाग खुद कर रही है और हमारे विभाग के लोग भी कर रहे हैं। ये इसके लिए तो पकड़ते हैं तुरंत, लेकिन जो सही माने में जो चीज़ करना चाहिए वो करते नहीं। जैसे भारत सरकार ने हर जिलों में well equipped driving training institute खोलने का प्रोविज़न किया है, आज आठ साल हो गए, दुर्भाग्य से झारखंड में कोई भी नहीं खुल पाया, जबकि एक करोड़ रुपया भारत सरकार प्राइवेट लोगों को खोलने के लिए भी मुआवजा ये दे रही है, सब्सिडी दे रही है। एक करोड़, दो करोड़ का है उसमें, और उसको लाइसेंस देने का भी पावर है, ऑनलाइन ये करने का पावर है। ये कभी चाहते नहीं कि हो, क्यों? क्योंकि ये वसूली का माध्यम बना दिए हैं। इसी के लिए अभी नितिन जी ने ऑनलाइन लाइसेंस इशू करने का अभी प्रोविज़न किया है। अब इस पर भी लोग अड़ांगा डालता है कि भाई ड्राइविंग ऑनलाइन कैसे होगा, क्यों नहीं हो सकता? अगर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर पूरा देश चल सकता है तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर ड्राइविंग चलवा करके देख करके लाइसेंस भी इशू किया जा सकता है। लेकिन इस पर भी ब्रेक है। क्यों? क्योंकि आज के तारीख में परिवहन विभाग के लिए वसूली का ये सबसे बड़ा माध्यम बन गया है। अब इस पर कमांड करने के लिए बहुत से काम हो रहे हैं और तकनीक जो विकसित हुआ है उसके बल पर हम लोग बहुत जल्दी इस पर भी कमांड कर लेंगे। अब देखते हैं कि आगे कितना होगा, लेकिन अगर हर ज़िले में ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खुल गया तो उससे बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, अच्छे कुशल ड्राइवर भी मिलेंगे और उनको विधिवत ट्रैफिक सिस्टम साइनेज सबका जानकारी भी मिलेगा। इसलिए इस पर एक अच्छा काम आगे बढ़ा है, देखते हैं।
सुधार और तकनीक की बात आपने कही, तो इस दिशा में अगर हम देखें तो हाल के दिनों में एक नई पहल अब नितिन गडकरी जी ने की है, जो केंद्रीय राजमार्ग परिवहन मंत्री हैं, कि अब फास्टैग ख़त्म हो रहा है। फास्टैग के जगह अब जो है जीपीएस सिस्टम से जो है अब टोल की वसूली होगी। तो ये कितनी बड़ी राहत होगी लोगों के लिए?
नहीं, इससे दो फायदे होंगे। देखिए, अभी जो सुधार हो रहा है, ये बात सही है कि जब फास्टैग बनाया गया तो उसका कंसेप्ट था कि कम से कम समय में उसको खड़ा न होना पड़े, टोल पर जाएगा, फास्टैग उसको ट्रैक करेगा, वो तुरंत निकल जाएगा। लेकिन हम लोग खुद भी देख रहे हैं हर टोल पर कितना भी फास्टैग है, उतना फास्ट होता नहीं, लोग गेट कम कर देते हैं खर्चा करने के लिए। अगर दस को गेट बनाया हुआ है तो उसमें से दो गेट खोलेंगे, दो गेट, चार गेट बंद रखेंगे। नतीजा हुआ कि फास्टैग के जो मूल हम लोगों के विचार थे डिपार्टमेंट के, उसमें उतना सफलता नहीं मिली। ठीक है कि मिली, लेकिन उतना नहीं मिली। अब जो जीपीएस आ गया तो अब किसी को कहीं खड़ा नहीं होना पड़ेगा, नंबर एक। नंबर दूसरा जो फायदा होगा वह ये होगा कि वह टोल रोड पर जितना किलोमीटर चलेगा उतना ही किलोमीटर का उसको पैसे देना होगा। अभी ऐसा नहीं होता। अभी टोल रोड में जब जाता है तो उसको पूरे टोल का जितना भी रेट फिक्स है उतना देना पड़ता है। लेकिन जब जीपीएस होगा तो अगर मान लीजिए हमारा साठ किलोमीटर का टोल रोड है, उसमें कोई सिर्फ पंद्रह किलोमीटर चला है तो उसको तीस रुपया लगेगा, और जो साठ किलोमीटर चला है उसको एक सौ बीस रुपया लगेगा, जबकि अभी सबको एक सौ बीस रुपया लग जाता है। तो इसका जो दूसरा जो सबसे बड़ा फायदा है वह यह भी है, जिससे काफ़ी लोगों को राहत भी मिलेगा।
अच्छा, ये तो बात हो गई सड़क सुरक्षा से, चूँकि आपका पंचायती राज से भी जुड़ाव रहा है और अगर हम उसमें देखें तो पंचायती राज को लेकर के जो बातें आती हैं, जिस तरीके से जो कल्पना थी पंचायत की, जो त्रिस्तरीय हमारी शासन व्यवस्था की, उसमें एक महत्वपूर्ण कड़ी था। क्या झारखंड में लगता है कि वो जो है पंचायती राज ज़मीन पर उतरता हुआ नज़र आता है?
देखिए, ये तो बड़ा दुर्भाग्य है, क्योंकि पिछले तीन साल से हम पंचायती राज का काम कर रहे हैं, देख रहे हैं। अखिल भारतीय उपाध्यक्ष रहे, अभी मार्च में हमको अभी झारखंड राज्य का अध्यक्ष बनाया गया। हम लोगों ने काफ़ी इसमें भी लोगों को जागरूक करने का काम किया। सही मायने में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को राज्य सरकार कहीं भी जिंदा रहने देना ही नहीं चाहती, और ये लोग सभी ऐसे संसाधनों पर ज़बरदस्ती कब्जा कर लिया है जो पंचायतों का अधिकार क्षेत्र है। जैसे आप बालू ले लीजिए, माइन ले लीजिए, या वो अब पेड़ हो गया, गाछ हो गया, जंगल हो गया, वनौषधि हो गया, वन उत्पाद हो गया, जितना भी आइटम है, ये सब पंचायतों का विषय था, ग्राम का, ग्रामीण सशक्तिकरण के ये माध्यम थे। लेकिन दुर्भाग्य से ये सब राज्य सरकारों के अंदर में चले गए। वो कभी पहले जमींदार और राजा हुआ करते थे, अभी नया राजा लोगों के हाथ में चला गया। अब पंचायत और गांव के पास कुछ नहीं रहा। आप नदी किनारे रहते हैं, लेकिन नदी का बालू आप नहीं उठा सकते। दूसरा कंपनियां उठा करके लाखों करोड़ों मीट्रिक टन ले जाएं, अब ये कर दें, बालू नदी का नदी खाली हो जाए, लेकिन आप अगर उठाएगा तो पकड़ा जाएंगे। जबकि ये कहीं से किसी भी हालत में किसी राज्य सरकार के अधिकार का विषय नहीं है।
ऐसे में क्या लगता है जो पंचायती राज की जो संकल्पना है, जो महात्मा गांधी ने जो देखा था गांव के विकास को लेकर के, वो ज़मीन पर उतर पाएगी अगर इसको सही नहीं किया जाए?
देखिए, उतर पाएगी ही नहीं, उतर जाएगी। लेकिन उतरेगी कब? जब सही मायने में आम जनता अपने अधिकार के लिए खुद आगे बढ़ेगी। आज के तारीख में अभी अभी मुखिया लोगों का आंदोलन हो रहा था, अनेकों दिन धरना दिया लोग, तो मुझे भी बुलाया गया था।
कुछ अपने मित्र लोग बुलाए थे, तो मैंने उन लोगों से बोला कि भैया पहले अपना मांग पत्र हमको भेजो कि किस कारण से तुम लोग धरना दे रहे हो। तो जब उनका मांगे हम हमको व्हाट्सएप में भेजा लोग, तो मैं पढ़ करके मैं आश्चर्यचकित हो गया। उसमें केवल वो लोग अपना मानदेय, अपना सुविधा, अपनी बात, अपना अतीत कि हम पर कार्रवाई करता है, फलाना करता है, ये करता है, आप भी निकाल कर पढ़ लीजिए। वो तो था, लेकिन पंचायत के अधिकार और कर्तव्य दायित्व पर एक भी लाइन नहीं था, एक भी लाइन।
अधिकारों की बात नहीं,
मैंने माथा पीट लिया हम कि यार कैसा है वो। और मजा देखिए कि 28 दिन या एक महीना बाद समझौता भी हुआ तो किस लाइन पर हुआ, तो 5000 मानदेय मिला, इसी पर लोग ताली बजाने लगे। तो ऐसे जनप्रतिनिधियों के बल पर ग्राम स्वराज और पंचायती राज सशक्तिकरण कहाँ से होगा? तो अब अभी तो हम लोगों को पंचायत प्रतिनिधियों को ही पहले ये बताना पड़ेगा कि भैया प्रतिनिधि होता क्या है, पंचायत प्रतिनिधि का मतलब क्या है। अभी तो पहले हमको उन्हीं को ट्रेनिंग देना है, पहले उनको बताना है कि आप पंचायत प्रतिनिधि का दायित्व क्या है। उसी तरह से इसी राज्य में नगर निकाय का चुनाव हुए कितना दिन हो गया खत्म हुए, उन लोग का तो कार्यकाल खत्म हो गया, अब चला कौन रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है? चूंकि अधिकारियों के माध्यम से राज्य सरकारों का सो दोहन और शोषण का यह माध्यम बनता है, ये होने नहीं देते।
जबकि कोर्ट ने भी कहा है।
कोर्ट तो हर बार कहते रह रही है, कोर्ट के कहने से इनको क्या फर्क पड़ता है। कितने वर्षों के बाद इसी अखिल भारतीय पंचायत परिषद के चलते झारखंड में चुनाव हुआ था, वरना ये लोग चुनाव ही नहीं करा रहे थे, बिहार में भी नहीं हो रहा था, बहुत मुश्किल से हुआ। अब चुनाव भी हुआ तो चुनाव भर हो गया, हाथी का दांत हो गया, उनको कोई अधिकार। अभी मैं मीटिंग में था, सम्मेलन में था, लोग बोला कि ये अधिकार सरकार नहीं दे रही है, ये नहीं दे रही है, ये नहीं दे रही है। मैं बोला कि भैया अधिकार ऑलरेडी आपको संविधान दिया है, तो आप राज्य सरकार का चिट्ठी का मोहताज क्यों हो? आप अपना काम करो ना, ग्राम सभा करो, आम सभा करो, अपना प्रस्ताव पारित करो। तो अभी क्यों है? इसके पीछे कारण है कि ग्राम सभा और ग्रामीण जो अर्थव्यवस्था के केंद्र थे उस पर सरकारों ने कब्जा कर लिया। अब उसको आर्थिक जो भी सहयोग होता है उसके लिए राज्य सरकार और केंद्र पर निर्भर रहना पड़ता है। तो इसके लिए हमारा कोशिश होगा, प्रयास होगा, और आने वाले समय में मेरी पूरी कोशिश होगी और जरूर इसके फलाफल निकलेंगे कि जो गांवों के संसाधन हैं उस पर ग्रामीणों का ही अधिकार है और ग्रामीणों का हम लोग अधिकार दिलवा कर रहेंगे। राज्य सरकार के कृपा पर नहीं रहेगा। हम लोग लूट लेंगे, ले लेंगे, करेंगे, उनको जिनको करना होगा आएंगे, कुछ न कुछ उदाहरण के रूप में हम लोग सामने लाएंगे, शीघ्र ही मिलेगा। अभी चुनाव ठीक है, इलेक्शन है, इसलिए अभी थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन इसके फलाफल मिलेंगे।
आपने चुनाव की बात कही, इलेक्शन की बात कही, राजनीति से भी जुड़ाव रहा है। अभी चूंकि विधानसभा का चुनाव होना है और आप भाजपा से जुड़े रहे हैं, अगर हम कहें तो अभी भाजपा परिवर्तन यात्रा निकाल रही है, सत्ता बदलने की बात कर रही है, व्यवस्था बदलने की बात कर रही है।
देखिए, ये तो भाजपा ही नहीं, कोई भी राजनीतिक दल का प्राथमिक दायित्व भी होता है और यही काम होता है।
तो आज ये कर रही है सो बात तो नहीं है। झारखंड निर्माण करने से लेकर के झारखंड बनने के बाद भी सत्ता में सबसे ज़्यादा तो भाजपा ही रही है। और जो मूल फर्क है भाजपा और आज का जो सत्ताधारी दल है जेएमएम कांग्रेस नीति गठबंधन, उसमें जो मूल फर्क था वह भी यही था कि भारतीय जनता पार्टी आम जनता के लिए संपूर्ण रूप से सोचती है और इसी का फ़ायदा भी मिलता था। लेकिन मैं आज के तारीख में ये कह सकता हूँ एक जिम्मेवारी के साथ कि भारतीय जनता पार्टी झारखंड में अपनी राजनीति नहीं कर रही। क्यों नहीं कर रही? अगर हम लोग ये पूछें कि कोई भी दल, अब आज जेएमएम ही है तो उसका जो कोर वोट है ट्राइबल और अल्पसंख्यक और ईसाई, उसका कोर ताकत है, उसके लिए वो किसी हद तक जा रही है, गिरने के सीमा तक जा रही है। लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी अपने मतदाता जो उसका कोर वोटर है, कोर मतदाता है, उसके लिए, उसके पक्ष के लिए, उसके सशक्तिकरण के लिए कोई योजना, कोई कार्यक्रम, कोई भी दिशा उसके पास है क्या? बल्कि वह विकल्प क्या कर रही है? मुझे लगता है एकदम उल्टा जा रही है। वो कुछ कुछ जो ब्रांडेड नेता हैं, या आप कह सकते हैं कि फ्यूज बल्ब जो है, उन्हीं पर दाव खेल रही है। लेकिन अपने लोग जो सशक्त हैं, मजबूत हैं, जिस दिन भारतीय जनता पार्टी इतनी मजबूती से आई थी उस दिन तो ये लोग कोई नहीं थे, तो इतनी मजबूत क्यों थी? आज इन लोगों की जरूरत इन्हें क्यों महसूस हो रही है? इसलिए कि इनको खुद पर कॉन्फिडेंस नहीं है। नतीजा होगा कि यही इनको ले डूबेगा। जो 240 पर सिमट गया ना, इसीलिए सिमटा भी, वरना लड़ने वाला कौन था? लोकसभा चुनाव में भी भाजपा के अगेंस्ट में कोई ग्रुप था क्या? कोई नहीं था, लेकिन हार गए। क्यों हार गए? क्योंकि हम लड़बे नहीं किए। हमको अपने मुद्दे पर, अपने वोटर, अपने समर्थकों की चिंता नहीं होगी तो तय बात है कि उसमें निराशा का भाव होगा। और मुझे लगता है कि भाजपा के लिए सबसे बड़ा मूल समस्या भाजपा ही है। उसको किसी दूसरे से लड़ने उड़ने के लिए यह खतरा नहीं है, उसको अपने से ही खतरा है। ये नेता लोग आते हैं तो नेता में ही जो है सो अपना मतदाता खोज रहे हैं, अपने मतदाता में नेतृत्व नहीं खोज रहे हैं, अपने समर्थकों में नेतृत्व नहीं खोज रहे हैं। जो कहीं और थे, जो अपने वक्त के अनुसार, अपने परिस्थिति के अनुसार जो हमेशा से बदलते रहते हैं या बदलने को तैयार है, बस उसी में ये मगन है। तो इससे परिवर्तन हो सकता है कि सत्ता परिवर्तन हो जाए, लेकिन व्यवस्था परिवर्तन के बाद बेमानी है।
व्यवस्था परिवर्तन व्यवस्था परिवर्तन की बात बेमानी है। भाजपा मतदाताओं में नेतृत्व नहीं खोज रही है, नेतृत्व में मतदाता खोज रही है। ये एक बड़ी बात आ, कही है रविंद्र तिवारी जी ने और अभी हम इनसे बात कर रहे थे। बात सड़क सुरक्षा की हो, सड़कों में जो सुरक्षा को लेकर के, दुर्घटनाओं को रोकने के लेकर के सरकार के द्वारा, परिषद के द्वारा, जो राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा परिषद है उसके द्वारा किए जा रहे प्रयासों की बात हो, और उसके साथ साथ पंचायती राज परिषद जो पंचायतों के अधिकार, जो वास्तव में जो त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली है, जो ग्राम को, गांव को अधिकार देने की बात है, उसको लेकर के पंचायती राज परिषद क्या कुछ कर रही है और आने वाले दिनों में क्या कुछ करेगी, इन सारे चीज़ों को विस्तार से रखा। और raftaar media से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हम उम्मीद करते हैं कि इनकी बातें जो दर्शक इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, बात सड़क सुरक्षा की हो, पंचायती राज की हो या फिर राजनीति की, कुछ सीखने को मिलेगा। अगर इनके बातों को गंभीरता से अपने जीवन में उतारेंगे तो सड़क दुर्घटनाओं की बात होगी तो उसमें कमी आएगी। अगर हम बात पंचायती राज अधिकारों की करें तो ग्रामीण सशक्त कैसे होंगे, इस पर आगे बढ़ा जा सकता है। और जहाँ तक राजनीति की बात है तो इन्होंने एक ही बात कही कि भाजपा जैसी बड़ी पार्टी जो आज परिवर्तन की बात कर रही है, उनके लिए परिवर्तन हो सकता है कि सत्ता परिवर्तन हो जाए, व्यवस्था परिवर्तन में अभी जो है समय लगता हुआ दिख रहा है, क्योंकि भाजपा मतदाताओं में नेतृत्व नहीं, नेतृत्व में मतदाता खोज रही है। कैमरा पर्सन मुकेश रंजन के साथ मनोज, raftaar media, रांची।